दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे Fitrat बहुत Zalim Hai। जी हाँ, फितरत में, nature में रहम, हमदर्दी नाम की कोई चीज़ नहीं है। इस बात को आप जितनी जल्दी समझ लेंगे उतनी बेहतर तौर पर आप अपनी ज़िंदगी को चला पाएंगे, ज़िंदगी का सफ़र तय कर पाएंगे। और जो विक्टिम हुड है, जो विक्टिम कार्ड है मज़लूमियत का, इसको खेलना बंद कर देंगे और वाकई में अपनी ज़िंदगी को हिकमत अमली यानी कि स्ट्रेटजी के ज़रिए डिज़ाइन कर पाएंगे। आपको पता होगा कि हाँ भाई, मुझे क्या करना है लाइफ में, कैसे करना है। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्यों Fitrat Zalim Hai और किन लोगों के साथ Fitrat Zalim Hai। फितरत को इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि कोई आप पर कितना जुल्म कर रहा है, कोई नार्सिसिस्ट आपका कितना फ़ायदा उठा रहा है, क्या हो रहा है आपके साथ, सब आपको दुत्कार कर जा रहे हैं, सब आपको फॉर ग्रांटेड ले रहे हैं, आपकी कोई इंपॉर्टेंस, वैल्यू, वर्थ नहीं है और कोई समझ भी नहीं पा रहा उसको। कोई आपका दुख नहीं समझता, कोई आपकी फरियाद नहीं सुनता। आप चाहे जितना रो लें, फितरत ने आपको बचाने के लिए नहीं आना। फितरत हर उस इंसान के साथ स्ट्रिक्ट है, फॉरगिविंग नहीं है, माफ़ नहीं करती जिसको अवेयरनेस नहीं है। जी हाँ, जिसको आगही नहीं है। आपको आगही नहीं है, आपको अवेयरनेस नहीं है, कोई आपके साथ कितना ही जुल्म क्यों नहीं कर रहा, उस इंसान पर कोई बिजली नहीं गिरने वाली, कोई तूफान नहीं आने वाला। वो अपना कर्म कैसे भुगतता है वो एक अलग चीज़ है, लेकिन आप, आप तो तकलीफ़ में हो ना, आपको तो कोई बचाने नहीं आ रहा, उसको चाहे जितना कर्मा मिल जाए, आपकी तकलीफ़ तो अपनी जगह है, आपकी लाइफ तो बर्बाद हो गई, आपको तो फ़ायदा उठाया गया क्योंकि आप अनअवेयर थे। जिसको आगही नहीं होगी, फितरत उसका गला काटेगी, फितरत उसके साथ हमदर्दी नहीं बरतेगी। जिसको आगही होगी, जो अपनी ज़िंदगी की डोर अपने हाथ में लेगा, जिसको अवेयरनेस होगी, फितरत उसके साथ है। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ये पॉइंट आपको विक्टिमहुड से निकालता है। अगर कोई आपका फ़ायदा उठा रहा है, मैं मानती हूँ ऐसे इंसान को सज़ा मिलनी चाहिए, ऐसे इंसान के ख़िलाफ़ बात होनी चाहिए, लेकिन ये जो चाहिए चाहिए का गेम है, इस पर तो आपका कबाड़ा हो जाना है, आपका तो बेड़ा गर्क हो जाना है, क्योंकि चाहिए तो पता नहीं कौन पूरा करके देगा हमें। क्या है उस पर गौर करना ज़रूरी है। आपको नहीं है अवेयरनेस, नहीं है आपको आगही, आप अपने ऊपर काम ही नहीं करना चाहते, आप अपने आप को इम्प्रूव ही नहीं करना चाहते, आप अपने एक्शंस की जिम्मेदारी ही नहीं ले रहे, आपने अपने आप को डीप रिफ्लेक्शन, डीप थिंकिंग में कभी आप लेकर ही नहीं गए ना अपने आप को, तो फिर आपको क्या लगता है कि फितरत आपको फूलों के हार पहनाएगी? नहीं।
फितरत आपको वही देगी जो आप हैं। आप एक अनअवेयर इंसान हैं, लोग आपके ऊपर चढ़ते हुए जाएंगे। आपको अवेयरनेस है, आप अपनी responsibility लेते हैं, आप अपने दिमाग का इस्तेमाल करते हैं, आप अपने ऊपर काम करते हैं, मेहनत करते हैं, एक्शन लेते हैं, अपनी जिम्मेदारी उठाते हैं, मजलूमियत से काम नहीं लेते, तो फिर जाहिर सी बात है फितरत तो आपको रिवॉर्ड करेगी। आपका कर्म ही आपका रिवॉर्ड है ना। आपका एक्शन, आपका कर्म, आपकी अवेयरनेस, इससे बड़ा कोई रिवॉर्ड ही नहीं है, इससे बड़ा कोई हथियार ही नहीं है। और याद रखिएगा, अगर नार्सिसिस्ट को उसकी सज़ा मिल भी जाए ना और आप फिर भी अनअवेयर हैं, तो आप एक नार्सिसिस्ट से दूसरे की तरफ जंप करोगे और ये चक्कर चलता रहेगा। जब तक आप इस चक्कर को तोड़ोगे नहीं, जब तक आप अपने पैटर्न्स देखोगे नहीं, जब तक आप अपने trauma को हील नहीं करोगे, अपने ऊपर काम नहीं करोगे, अपनी वैल्यूज़, अपनी पर्सनैलिटी बिल्ड नहीं करोगे, कैरेक्टर बिल्ड नहीं करोगे, तो एक नार्सिसिस्ट से दूसरे और दूसरे से तीसरे के पास जा जाकर एक्सप्लॉइट होते रहोगे। कोई आपको बचाने नहीं आएगा, किसी को भी आपसे हमदर्दी नहीं है और फितरत को तो बिल्कुल भी नहीं है। इसलिए अपने आप को आगाह करें, अवेयर रहें। अवेयरनेस बहुत अच्छी चीज़ है और बहुत स्लोली ग्रेजुअली अपनी ज़िंदगी में वो एक्शंस लें जो आपको एक रिस्पॉन्सिबल और समझदार इंसान बनाएं। क्योंकि याद रखिएगा कि फितरत बहुत ज़ालिम है और वो आपको बचाने कभी नहीं आएगी। अपने आप को ख़ुद बचाना है, अपने आप को ख़ुद सेव करना है। हुकूमत की क्या ज़िम्मेदारी है, उसकी क्या ज़िम्मेदारी है, वो हमें पता है, उनकी है ज़िम्मेदारी, नहीं पूरी कर रहे तो क्या कर सकते हैं, कुछ भी नहीं कर सकते। कैपिटलिज्म ने तो ऐसा खेल रचा है कि अब तो एहतजाज, बगावत, सवाल उठाना, हर चीज़ ख़त्म हो गई है। मोबाइल फ़ोन से तो कोई बाहर ही नहीं निकलता, आप नहीं निकलते ना फ़ोन से बाहर। तो कैपिटलिज्म, सरमायादाराना जो निज़ाम है, उसका खेल बहुत पावरफुल है और जो रचा है ये खेल उसने, उसमें आपको अवेयरनेस की ज़रूरत है, आगही की ज़रूरत है। आगही सबसे बड़ा हथियार है कैपिटलिज्म से लड़ने का, उसकी जो एक्सप्लॉयटेशन है उसको कम करने का। कैपिटलिज्म के फ़ायदे भी होंगे, मैं ये नहीं कहती कि फ़ायदे नहीं हैं, लेकिन उसके नुकसानात बहुत गंभीर होते जा रहे हैं दिन ब दिन और मज़ीद गंभीर होंगे इस सदी के आखिर तक। लेकिन इस तमाम तर झमेले में आपको अपनी ज़िम्मेदारी खुद उठानी होगी, अपनी हीलिंग की, ख़ुद को अवेयर करने की, अपने इमोशंस की, अपनी सोच की, अपनी जो आपको जो ये रियलिटी से भागते हो ना, उससे नज़रें मिलाना सीखना होगा। मेरा चैनल इसी पर है कि कैसे आपको कड़वी बातें बताना, और कुछ लोग कहते हैं कि मैं बातों का बतंगड़ बनाती हूँ, तो मेरा तो धंधा ही बातों का बतंगड़ बनाना है, मेरा तो काम ही ये है। मैं तो वो बातें बोलूँगी जिसे सुनकर गालियाँ पड़ती हैं, क्योंकि जब आप माशरे को शीशा दिखाते हैं या उन्हें हील होने के लिए बोलते हैं, या आप किसी ट्रामेटाइज्ड इंसान को बताते हैं कि भाई बहुत रो लिया, अपनी ज़िम्मेदारी उठाओ, अपने आप को हील करो, काम करो, अपने ऊपर वर्क करो, तो वो बंदा आगे से ना थोड़ा सा वो हो जाता है, एग्रेसिव सा हो जाता है, वो नहीं आपकी बात समझ पाता। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि हम बोलना बंद कर देंगे। नहीं, मैं तो बतंगड़ बनाऊंगी, मैं तो हर बात का बतंगड़ बनाऊंगी, मेरा तो काम ही ये है। काम को इबादत की तरह करना चाहिए, बहुत ईमानदारी के साथ करना चाहिए। अगर आपको लगता है कि बातों का बतंगड़ बनाना ज़रूरी है तो बनाना चाहिए। अगर मेरी किसी बात से आपके अंदर कोई इमोशन जागता है, चाहे वो हेट का है, चाहे वो एंगर का है, एग्रेशन का है, या फिर किसी भी चीज़ का इमोशन है, तो उस पर गौर करें कि क्यों आ रहा है। कहीं ये ख़ातून हमारे नज़रियात को चैलेंज तो नहीं कर रही, और यही वजह है कि मुझे कहीं बहुत गुस्सा तो नहीं आ रहा इन, इनकी बात पर। तो यहाँ पर गौर करना बहुत ज़रूरी है। लेकिन आपका फ़र्ज़ होता है कि आप अपना काम ईमानदारी के साथ करो। आप वो बोलो जो सही है, जो हकीकत है, ना कि वो जो लोग सुनना चाहते हैं। तो याद रखिएगा कि अवेयर इंसान बने, अपने ऊपर काम करें, अपने trauma को हील करें और विक्टिमहुड से बाहर निकलें। बिल्कुल भी मज़लूम नहीं हैं आप, कख फ़र्क नहीं पड़ता फितरत को कि आपके साथ क्या हो रहा है। मेरे ख्याल से इतनी सख्त और कड़वी बातें आज के लिए काफ़ी होंगी। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो मुलाकात होगी, तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिएगा। Thank you so much.